तो hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SMD COIN के बारे में। देखिए, SMD COIN के बारे में मैंने कुछ वीडियोस बनाई हैं, आप जाके देख सकते हैं, लेकिन आज का जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, SMD COIN जब न्यू लॉन्च हुआ था तो बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल आ रहा था कि क्या ये प्रोजेक्ट लेजिट है कि नहीं, क्योंकि अगर आपको कोई मुंह से बोले कि ये प्रोजेक्ट लेजिट है और आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बहुत सारे लोग मान भी लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग नहीं मानते तब तक जब तक उन्हें प्रूफ नहीं मिल जाए कि SMD COIN एक लीगल और लेजिट प्रोजेक्ट है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा अपडेट यही है कि SMD COIN को एक लीगल और लेजिट प्रोजेक्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। अब यहाँ पे आपने लीगल कॉर्नेट के बारे में सुना होगा, जो कि एक बहुत बड़ी कंपनी है, जो क्या करती है, यहाँ पे ग्लोबली बड़े-बड़े IT lawyers होते हैं और सलाहकार होते हैं, उनकी एक टीम होती है और ये लोग क्या करते हैं, जितने भी ICO, STO, TGE या फिर जितने भी IEO प्रोजेक्ट हैं उसको वेरीफाई करते हैं। तो बहुत सारे ऐसी कॉइन है, टोकन्स हैं जो कि जितने भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं वो अप्लाई करते हैं, लेकिन उनको फेल कर दिया जाता है। ये रिव्यू करने के बाद बताते हैं कि आपका प्रोजेक्ट लेजिट है कि नहीं। तो इन्होंने SMD COIN का भी रिव्यू किया और रिव्यू करने के बाद जो कि एक लीगल बोल दिया जाता है कि SMD COIN एक लेजिट प्रोजेक्ट है। यहाँ पे आप पीडीएफ में देख सकते हैं लीगल कॉर्नेट का, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लीगल ओपिनियन है the project SMD coin platform. तो SMD टोकन और उसके प्लेटफॉर्म को यहाँ पे, तो यहाँ पे इन्होंने लीगल बोला है। This legal opinion is dedicated to the verification of token SMD token, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद SMD के जितने भी प्रोजेक्ट हैं यहाँ पे वेरीफाई किए गए हैं, आप आके यहाँ पे पढ़ेंगे। यहाँ पे SMD COIN के जितने भी प्रोजेक्ट हैं आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगा। पीडीएफ बहुत लंबा है, आपको SMD के बारे में एक एक डिटेल मिल जाएगी इस लीगल कॉर्नेट के पीडीएफ में, जहाँ पे इन्होंने वेरीफाई कर दिया है इस प्रोजेक्ट को। तो ये बहुत बड़ा अपडेट है SMD COIN के लिए। प्लस यहाँ पे आप डाउन आएंगे, यहाँ पे SMD COIN का आपको रोड मैप भी दिख जाएगा। बाकी यहाँ पे सितंबर चल रहा है, इससे पहले इन्होंने अपने टारगेट्स को अचीव कर लिया है। सितंबर में कॉइन मार्केट कैप का लिस्टिंग था, वो लिस्टिंग हो चुकी है। बाकी दिसंबर में जैसे बोला था ये खुद का एक्सचेंज लॉन्च करेंगे। फरवरी 2022 में क्या होगा, इनके एक्सचेंज पे जब आप स्टेकिंग करेंगे तो आपको रिवॉर्ड्स भी मिलेगा, तो आप स्टेकिंग भी कर सकते हैं इनके एक्सचेंज में। बाकी मार्च 2022 में इनका खुद का एनएफटी प्रोग्राम लॉन्च होगा इनके ही एक्सचेंज पे, जो कि बहुत बड़ा अपडेट है। बाकी जो वजीरेक्स पे लिस्ट होना है, कॉइन मार्केट कैप के बाद वजीरेक्स जितने भी बड़े बड़े एक्सचेंज है उस पर ये SMD COIN list होने वाला है। तो यहाँ पे हमें SMD में एक अच्छा पंप फ्यूचर में देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ा ये था कि SMD को एक लेजिट प्रोजेक्ट बना देना, ये बहुत बड़ा अपडेट है। प्लस यहाँ पे ट्रस्ट वॉलेट पे आप जाएंगे, यहाँ पे SMD आप लिख कर सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको SMD का लोगो भी मिल जाएगा कि यहाँ पे भी SMD COIN update हो चुका है। तो एक बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट हो चुका है SMD। मैं आंखें बंद करके अब इस पर भरोसा कर सकता हूँ।
आप भी इस पर भरोसा कर सकते हैं। आपको अगर ट्रेड करना है SMD तो जितने भी एक्सचेंज पे लिस्टेड है आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं यूएसडीटी में। प्लस जब अगर आप वजीरेक्स के लिए वेट कर रहे हैं और अदर एक्सचेंज के लिए वेट कर रहे हैं, आप वहीं पे बस trading करते हैं, थोड़े टाइम वेट कीजिए, वहाँ पे भी ये अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया SMD COIN के बारे में। देखिए cryptocurrency मार्केट जो है वो तेज़ी से आपकी तरफ जाएगा, bitcoin अप की तरफ जाएगा, तो जितनी भी अल्ट कॉइन है उसमें हमें पंप देखने को मिलेगा। तो SMD भी वही एक कॉइन है जहाँ पे आपको एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों अगर आपको SMD COIN का और भी अपडेट चाहिए कि नया नया क्या अपडेट आ रहा है, तो आप इनके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको सारे जो नए नए अपडेट्स हैं SMD COIN के वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे SMD COIN के जो जो नए नए अपडेट्स आ रहे हैं तो यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। प्लस यहाँ पे देख सकते हैं SMD COIN के 5100 प्लस होल्डर्स हो गए हैं, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। धीरे धीरे SMD COIN बहुत सारे कॉइन्स को पीछे छोड़ने वाला है, तो एक अच्छा प्रोजेक्ट है, अब वेरीफाई भी हो चुका है, तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि SMD COIN के बारे में आप क्या सोचते हैं, कि आपको शुरू से लगता था कि एक लेजिट प्रोजेक्ट है या फिर आपको अब से लगने लगा है अप्रूव करने के बाद कि हाँ एक लीगल और लेजिट प्रोजेक्ट है। आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपके कमेंट्स पढ़ के बाकी लोग जो SMD के बारे में जानना चाहते हैं उनको भी हेल्प मिलेगी। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही है, तब तक आऊँगा नए वीडियो में किसी बहुत बेहतरीन टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।